इस नियुम्रिकल मतलब कि आमने कल रिबिट वेल्यू इस तेंट अप्जुएंट प्रिएंच अप्जुएंट प्ड़ा तो उसको नियुम्रिकल देख जेते हैं तो क्या किया रहा है कैल्कुलेट दा वेल्यू आफ 22 mm डाया रिबिट यूजड इन लेप जोईंट इस अलाव एवल सिर इस्ट्रेस एंड अलाव वेरिंग इस्ट्रेस इस अंडेट एंड थ्री न्यूटन एम्म स्क्वार रिस्पेक्टिवरी तो यहां पर काई के लिए निकालना है ठीक्षिन में के लिए मेंन्सरेंड प्रीक्षक्वार इंड अप सिंगल मालें टक्ष्क्वार इकलिए यह यह kmal कि ने डाट्ठ में क्यों च्च्क्वार हमको सिगमा एस दिया है मतलब अलावावल सियर स्ट्रेस कितना दिया है 100 हंडर्ड न्यूटन पर एम्म स्क्वार सिगमा बी यार दिया है मतलब बीरिंग इस्ट्रेस कितना दिया है 300 है 300 न्यूटन पर एम्म स्क्वार और उसके वाद के लिए है नो मिनल टाया के दिया तो हमने जैसे पढ़ा था कि रोज डाया नकालने के लिए कि रूज डाया निकालने के लिए नोमिनल टाय 22 है 25 तक हम घरते हैं 25 तक करते हैं हम 1.5 प्लस और अगर 25 से ऊपर रिवेट डाया होता तो हम 2 प्लस करते हैं यहां पर दिया हम हिए अफ नोपिन रडाय हो गया है सिग्मा आज देदिया सिग्मा विए देदिया अचे छी अब निक्लते हैं आपन चाहिए कि इस चैन्थ अप्रिविट कि इस शेरिंग कि स्टैंथ शेरिंग स्ट्रेंग का फॉर्मूला के आधा हमार पास पाइबाब फॉर दी स्क्वार इंटू सिक्मा एस तो पेली रख देंगे सबकी 22 बाइब 7 इंटू 4 इंटू डायमेटर करता है 23 के स्क्वार इंटू 100 हमारा सेरिंग स्ट्रेंथ आप जाइंट आ गया 4 3 3 9 1.017 न्यूटन आप इसके बाद हम कर लेते हैं क्या बेरिंग स्ट्रेंथ तो बेरिंग बेरिंग स्ट्रेंथ इस द yeast अधरि 2 2 3 9 1.071 न्यूटन यह अमारे आगे शेरिंग स्ट्रेंथ ओल्या अब हम निकाल लेटें बेरिंग इस्ट्रेंथ इसका फॉर्म रहोता हमार पास डाइमेटर इंटो थिकनेस इंटो भी आर अब इसमें हमार पास थिकनेस तो है नहीं तो थिकनेस हम एज्यूम करेंगे एज्यूम थिकनेस ओफ प्लेट तो थिकनेस ओफ प्लेट हम ले लेता है एट एमें यह फिर टैने तो अभी हम एज्यूम करके चलते हैं एट एमें तो हमारा शेरिंग स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मुला जो था वह था टाइमिटर टॉन्टी थिरी पॉइंट फाइब इन्टू एट थिकनेस इन्टू थिरी हंड़ेट तो यह केल्कुलेटर से गल्सी से स्वार्प करने के बाद कुछ इस आएगा फाइब शिक्स फूर डबल जीरो न्यूटन लुट वैल्डी के लिए हम क्या करेंगे कंप्यार करेंगे शेरिंग और बेरिंग तो कंप्यार करते हैं शेरिंग कितना दिया है हमारे पास यह रहा हमारे पास यह रहा हमारे पास यह रही हमारे पास कतनी हमारे पास 43 3 9 1.071 locked जिया है यह रहीं स्रेंग और बेरिंग बिर्दाद केपने हमारे पास 564 00 newton तो रिविट वेल्यू क्या बोलती है इन दोनों में से जो कम हो इन दोनों में से जो कम हो वो हमारी रिविट वेल्यू रहती है तो इसमें किलियर दखराएए 43391.07 है और यह 56 तो मतलब यह बाला कम है तेमारी रिविट वेल्यू क्या हो जाएगी हमारी 43391.07 newton अगर यह कम होता तो यह हमारी रिविट वेल्यू दोनों को कंबेर करेंगे जो वाल कम होगा चो छोटा होगा वह हमारी रिविट वेल्यू रहती है चलिए ठीक है झाल झाल झाल